जारकर्ण में एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें कुछ महिला कर्मी एक महिला को घर से घसीट कर बाहर निकालते दिख रही है महिला रोती है चिलाती है लेकिन महिला पुलिस कर्मियों पर इसका कोई असर नहीं होता है बताया जाता है कि बगेर मुआवजे के घर खाली करने के विरोत करने पर महिला को महिला पुलिस कर्मियों के आमानव्य वहवार का सामना करना पड़ा महिला का नाम सकुंतला देवी है और ये गिरिडी के बगोदर की रहने वाली है पिडिता महिला के घर के पास से जीटी रोट 6 लाइन सड़क निर्मान कारिव दिलिव बिल्ड कॉन कमपनी के द्वारा किया जा रहा है इसके लिए NHAI के द्वारा रोट किनारे की जमीन और मकान का अधिगरन किया गया है जिसमें इस महिला के घर को भी अधिगरन किया गया है लेकिन इस बेवस महिला को मकान के एवज में कोई मुआफजा अभी तक नहीं मिल पाया है और प्रशाशन के द्वारा बग्यार मुआफजे दिये मकान तोड़नी की कोशिच की जारी थी हलाकि प्रशाशन को आम जनता के विरोध के बाद वापस लोटना पड़ा इसे लेकर भुत्त भोगी महिला सुकंतला देवी ने बताया कि वो बिद्धा पेंशन लेकर उजारा करती है और फिलाल उनके पती भी घर पर नहीं है जबकि सरकार का मुआपजा के रूप में एक फूटी कौडी नहीं मिली है ऐसे में बिना मुआपजा वो जीते जी घर खाली नहीं करे है बेटी को घीच के लिए गया रमको पुरा मार पीट किया पुरीस लोग अब लता अपको घर तोड़ दखा है हम बोल रहे हैं उनको की मेरा निवाजा दीजिए उसके बाद आप घर तोड़िये हम तो नहीं बोलने के नहीं तोड़ने के लिए हम तोड़ने के लिए बहु है कि मैरा पाइसा दे लिजी उसके बाद तोड़िये वाको जबाद जबाद जेश्ति पूरा पुरा मार पीत पुरा किया tuvo Radio po गरे में और फेटी को घर्टा आता था। झाल झाल